Hello students, welcome back to my channel Puneet Sir Ki Pathshala, yours channel. और आज मैं आपके लिए वापस लेके आ गया हूं एक और लेक्चर क्लास ट्वेल्थ, वही class twelfth electrostatics electric charge and field chapter number 1 part number 12। तो इसके पहले वाले जितने भी पार्ट्स थे, मैंने अभी लास्ट जो लेटेस्ट पार्ट बनाया था, जो पिछला पार्ट था, उसमें मैंने कुछ न्यूमेरिकल्स करवाए थे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के। अब जो कि है, क्योंकि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आने वाला है, तो मैं आपको बता दूं कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कितने प्रकार के होते हैं, क्या होते हैं उनके सिंबल्स, क्या होती है उनकी यूनिट्स। एक छोटा सा इंट्रोडक्शन, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनेगा, छोटा इंट्रोडक्शन रहेगा किसके लिए, charge density कि व्हाट इज charge density. चलिए तो लेक्चर को बिना देरी से स्टार्ट करते हैं। तो अब तक जितने भी लेक्चर्स आप लोगों ने देख लिए हैं भाई, नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में देख लो, इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर लो, डायरेक्ट मैसेज करो, जो भी डाउट है मैं आपको उसका वीडियो बना के दूंगा, जो भी आपको प्रॉब्लम है मैं आपको सब उसका वीडियो बना के आपको दूंगा। तो चलिए अब हम हेडिंग लगाते हैं, बहुत खूबसूरत सी हेडिंग लगाएंगे हम, charge density. What is charge density. देखो इसका कंसेप्ट समझने के लिए तुम्हें पहले कुछ डेंसिटी जैसी कोई चीज़ को समझना पड़ेगा। हालांकि तुम्हें पता है डेंसिटी का मतलब होता है कितनी घना, कितना ज़्यादा उसके अंदर है, कितनी मतलब कितने एरिया में, कितने वॉल्यूम में, कितनी लेंथ में उसमें कितना चीज़ है। इसको एक चीज़ समझें, एक, अगर एक, एक तरीके से समझें कि पॉपुलेशन डेंसिटी अगर आपने पढ़ी हो तो पॉपुलेशन डेंसिटी के अंदर कितने नंबर ऑफ लोग होते हैं एक पर्टिकुलर फ-, वन मीटर स्क्वायर के, वन किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में। तो वन किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में जितने लोग होंगे वो पॉपुलेशन डेंसिटी होगी। इससे कोई लेना देना नहीं कि पॉपुलेशन कितनी है, यह होगा कि एक किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में कितने लोग आते हैं, that is known as population density. अब हो सकता है कि किसी कंट्री की पॉपुलेशन कम हो लेकिन उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा हो, या हो सकता है किसी की पॉपुलेशन ज़्यादा हो लेकिन उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी कम हो बिकॉज ऑफ द एरिया। और इसी को बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन। आपको अब समझ में आ गया डेंसली पॉपुलेटेड एरिया, जैसे अर्बन एरियाज होते हैं, रूरल एरियाज होते हैं। तो हम जब इस पर्टिकुलर चैप्टर की बात करेंगे तो हम उस चैप्टर के अंदर पूरे चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे in equal amount of area, length and volume. तो आपको अब समझ में आ गया होगा कि मैं किस किस की बात करने वाला हूं। तो चलिए एक छोटा सा अगर, अगर, अगर आप डेफिनेशन की बात करें तो charge density ये बताता है, it, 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 it tells about the charge accumulated in a body, कितना total amount of charge accumulated in a body, अगर उसको लेंथ पे बांटा गया हो, अगर उसको एरिया में बांटा गया हो या उसको वॉल्यूम में बांटा गया हो। तो charge density तीन प्रकार की होती है। देखो यार सिंपल सी बात है, तीन प्रकार से हम बात करेंगे। तो पहली होती है लीनियर, क्या बोलते हैं इसको, linear charge density. क्या बोलते हैं इसको, linear charge density. देखो समझ में आ रहा है, बिल्कुल हल्के हल्के चलेंगे। और मैंने अभी इसके पहले तीन सिंबल बनाए थे, तो इसको इस्तेमाल करते हैं हम लैम्डा से। किससे इस्तेमाल करते हैं, जिसको वेवलेंथ के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, वही इसका इस्तेमाल करते हैं, लैम्डा। क्या, लैम्डा।
ठीक है, बहुत बढ़िया। अरे यार इसकी स्पेलिंग में बड़ा कंफ्यूजन है तो मैं इसको गलत नहीं बताऊंगा, बस इतना समझ लो, इसको लैम्डा बोलते हैं, ठीक है। सेकंड होता है, पहला हो गया linear charge density, मतलब हम एक लेंथ पर चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। दूसरा होता है area wise charge per unit area. जैसे हम बात करते हैं एरिया के अंदर, हम जब बात करते हैं तो हम बात करते हैं सरफेस charge density. क्या होते हैं? सरफेस एरिया charge density या surface charge density. Surface charge density क्या बोलते हैं? Surface charge density. और इसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे? सिग्मा से। ये तो आपको पता ही होगा। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट, वॉल्यूम charge density. क्या बोलते हैं इसको? वॉल्यूम charge density. क्या बोलते हैं? वॉल्यूम charge density. और इसको इस्तेमाल करते हैं हम रो से। किससे? रो से। वो रेजिस्टिविटी वाला रो, हाँ ठीक है, टेंथ तक तो आपने पढ़ा। अब क्या है linear charge density की बात करें, linear, linear charge density भी, charge density, linear charge density जिसको हम बोलते हैं lambda. What is linear charge density? यार linear charge density क्या होता है कि कितना अमाउंट ऑफ चार्ज मैंने एक लेंथ में फैलाया है, that is known as linear. तो it is nothing but charge per unit, charge per unit length, charge per unit length या amount of charge, amount of charge distributed, amount of charge distributed per unit area, sorry per unit length, sorry sorry per unit length, amount of charge per unit length. और ये बताता है charge density कि कितना टोटल चार्ज एक्यूमुलेट कर रही है कोई बॉडी या कोई field. Amount of charge distributed per unit length. तो lambda is equal to total charge divided by total length will be equal to charge per unit length. देखो ना, और इसकी यूनिट क्या होगी? कूलाम पर मीटर। क्या होगा? कूलाम पर मीटर। या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सी एम माइनस वन। ठीक है, इतना समझ में आया linear charge density. Linear charge density is nothing but the charge per unit length, कि एक लेंथ में कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। सपोज फॉर एग्जांपल, अब इसका क्वेश्चन आएगा बहुत बढ़िया। मान लीजिए कि ये एक लेंथ है, इसका, इसकी लेंथ कितनी है एल, और इसको इक्वली चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हमने, सब जगह बराबर से चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करा हुआ। जैसे मम्मी आपको खाना बराबर डिस्ट्रीब्यूट करती है ना, कुछ पाँच रोटी दस रोटी थोड़ी बनाती है अलग से कि नहीं तुम दस खा रहे हो लेकिन तुम्हें सिर्फ तीन ही मिल रही हैं, तुम्हारे भाई जो कम खा रहा है उसको ज़्यादा, ऐसा नहीं। जैसे पिज़्ज़ा आता है वो बराबर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर देता है ना, ऐसे सॉरी पिज़्ज़ा डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। अब इसमें टोटल चार्ज है क्यू, इसको काय में पूरी लेंथ पे फैलाया, तो लेंथ कितनी है, एल। हमने एरिया पे नहीं फैलाया, बहुत पतला है। अरे यार अब मैंने थोड़ा मोटा दिखाया, ये इतना पतला है, बहुत पतला है, तो इसके ऊपर, इसके ऊपर चार्ज जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ वो कैसे हुआ होगा, charge per unit length से हुआ होगा, वो जिसकी वैल्यू कितनी होती है lambda, lambda will be equal to किसके बराबर, Q total charge divide by length. इसकी यूनिट होगी कूलम मीटर इनवर्स या कूलम पर मीटर, जो भी तुमको करना हो। तो इसका मतलब होता है charge per unit length, मतलब एक लेंथ पे, एक, एक यूनिट लेंथ पे कितना चार्ज, ठीक है। अब इसको ज्यादा खींचूंगा नहीं मैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास सरफेस charge density या charge per unit area. तो सरफेस charge density की बात करें तो हेडिंग लगा लेते हैं, second surface charge density. What do you mean by surface charge density sir? And it is represented by sigma. बहुत बढ़िया। Surface charge density is nothing but the charge distributed in per unit area, यानी charge per unit area is called surface charge density and it is represented by sigma. It is represented by sigma. और एक और डेफिनेशन बताओ, तो it, it is the amount of charge distributed per unit area. अब लिखने की जरूरत तो नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया। What is, what do you mean by sigma? Sigma is nothing but charge per unit area divide up what is the value of the total charge distributed in per unit area is equal to charge per unit area, that is known as sigma. It is total charge, total charge and this is area where charge is distributed, area. इसकी यूनिट क्या होगी भाई? Coulomb per metre square C M minus two. ठीक है, समझ में आया? I guess समझ में आ गया होगा। मतलब अरे इसको समझा भी देते हैं, लो लो लो, ये एक स्क्वायर है, इस पे पूरा फैला दिया, paper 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 पे पूरा चार्ज फैला दिया ऐसे, ठीक है। गेहूं बीनते हो? हाँ, कभी गेहूं बीने? हम लोगों ने गर्मियों में बहुत बीने। तो उसमें क्या होता है, जब हम पिकअप करते हैं ना कंकड़ वगैरह, तो पूरे मैं क्या करता था, पूरे उसको है ना गेहूं को है ना फैला लेता था पूरी थाली पे equally. That is known as charge per unit area. समझ लो गेहूं के दाने क्या है, चार्ज है। अब आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। तो ये छोटे छोटे जो गेहूं के दाने वो चार्ज हैं, पूरी थाली पे फैल गए। कितना पाई आर स्क्वायर, अभी इसका कितना A square, side into side divide by total charge is equal to sigma. So that is known as charge per unit area. Next, last but not the least, we have volume charge density. क्या है? Volume Charge density. What do you mean by volume charge density? And it is represented by rho. Very nice, बहुत बढ़िया। So what is volume charge density? As far as volume charge density is concerned, it is nothing but charge per unit volume. Charge per unit volume. What do you mean by volume charge density? एक second. Charge per unit volume. Charge per unit volume क्या होता है? अब वॉल्यूम तो क्या होगा, metre into metre into metre, यानी मीटर क्यूब। तो charge per unit amount of charge distributed, amount, इसका एग्जांपल बहुत शानदार देने वाला हूं। Amount of charge distributed, distributed per unit volume, per unit volume. बहुत बढ़िया सर, बिल्कुल एकदम क्लियर हो गया। अभी क्लियर नहीं, अभी और एकदम माहौल जमेगा। बताओ क्या, ये रूम है, फॉर एग्जांपल ये क्यूबॉइडिकल रूम है, क्यूबॉइडिकल रूम है, क्यूबिकल नहीं क्यूबॉइडिकल। तो इसमें जितनी भी हवा है, समझ लो हवा के छोटे-छोटे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या है, चार्ज। और इस पूरे कमरे में अगर ये फैल गए तो वो क्या कितने वॉल्यूम में फैले। तो अगर मैं कहूँ कि एक यूनिट वॉल्यूम या एक मीटर क्यूब या एक सेंटीमीटर क्यूब, एक एम एम क्यूब, एक यूनिट वॉल्यूम में कितना, कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, तो आप कुछ नहीं करोगे, टोटल मॉलिक्यूल्स या total charge divide by total volume will be equal to sigma, अरे नहीं रे रो। और एक्चुअली यहां पर है ना वी लिखते हैं हम, वी का मतलब वॉल्यूम, तो this is called total charge, इसको बोलेंगे टोटल चार्ज और इसको बोलेंगे टोटल वॉल्यूम। बहुत बढ़िया सर। अब एक काम समझ लो, इसको भी, इसको भी एक तरीके से समझ सकते हो तुम, जैसे तुमने गुब्बारे में हवा भर दी, पानी भर दिया, या फिर ये बहुत बड़ा स्फीयर है, इसको वॉल्यूम में चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करवा दिया, तो पूरे वॉल्यूम में फैलेगा, ना कि सरफेस पर। अभी आएगा मज़ा, मैं सब समझाऊंगा गॉस लॉ से, इस पूरी कंसेप्ट को गॉस लॉ से समझोगे तो बड़ा मज़ा आ जाएगा। ठीक है, तो ये पूरे वॉल्यूम में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया मैंने, है ना, हवा जैसे पूरी सब जगह फैल जाती है ना इक्वली, ऐसे ये चार्ज भी फैल गया इक्वली वॉल्यूम में, तो क्या हो गया, volume charge density, total volume, total volume कितना है, four by three pi r cube, और total charge is equal to क्या, रो। बढ़िया। तो this is called charge density. Charge density कितने प्रकार की हुई हमारे पास, तीन। हम लोगों ने पहले तो लाइन पर फैलाया linear charge density, फिर हमने एरिया में फैलाया सरफेस charge density, फिर हमने वॉल्यूम में फैलाया volume charge density, charge per unit length, charge per unit area, charge per unit volume. क्या, लैम्डा, सिग्मा और रो। आने वाले लेक्चर्स में आपको इनके बहुत अच्छे से यूज समझ में आएंगे, गॉस लॉ में आप पढ़ोगे इसको बहुत अच्छे से। तो अगर लेक्चर पसंद आया तो लेक्चर को लाइक करो यार, और नए हो तो सब्सक्राइब करो। पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। जय हिंद।